नमस्कार, आप देख रहे हैं Himachal Abhi Abhi. मैं दिव्या चौहान लाई हूँ काम की बात Himachal Abhi Abhi के साथ। अपना घर खरीदने का सपना हर कोई देखता है, हर कोई सस्ता और अच्छा घर लेना चाहता है। अगर आप भी घर खरीदने की योजना बना रहे हैं तो ये खबर आपके लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकती है। अपना घर खरीदना भी निवेश का ही एक विकल्प है और आय का एक साधन। लोग प्रॉपर्टी खरीद कर उसे किराए पर चढ़ा देते हैं, जिससे उनको प्रतिमाह निश्चित आय मिलती है और सालों बाद जब वही जमीन महंगी होती है तो उसे बेचकर मुनाफा भी कमाते हैं। भारत में मकान अक्सर परिवार के पुरुषों के नाम पर होता है, लेकिन बदलते समय के साथ ये सामाजिक प्रथा भी बदल गई है। प्रॉपर्टी कंसल्टेंसी फर्म एनारॉक की दो हज़ार बीस की रिपोर्ट के अनुसार देश भर में सतहत्तर फीसदी घर खरीदार महिलाएं हैं और रियल एस्टेट खरीदने के मामले में करीब चौहत्तर फीसदी निर्णय महिलाओं का होता है। नियामक और नीति निर्माताओं ने महिला निवेशकों को वित्तीय सहायता सहजता से उपलब्ध कराने के लिए कई रियायतें भी शुरू की हैं। इसके तहत अगर मकान परिवार की किसी महिला सदस्य के नाम पर लिया जाता है तो उसमें कुल तीन तरह के फायदे मिल सकते हैं। आइए जानते हैं इनके बारे में। पहला स्टेप है स्टाम्प ड्यूटी शुल्क में राहत। कोरोना वायरस महामारी के कारण संकट में गुजरे साल दो हज़ार बीस के बाद रियल्टी उद्योग को दो हज़ार इक्कीस से काफी उम्मीदें हैं। रियल्टी क्षेत्र को नए साल में मकानों की मांग तेजी से बढ़ने की उम्मीद है। कई राज्य महिलाओं के नाम पर प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री कराने पर स्टाम्प ड्यूटी शुल्क में छूट देते हैं। उत्तर भारत के कुछ राज्यों में महिलाओं और महिला पुरुष के लिए रजिस्ट्री शुल्क की दर पुरुषों के लिए निर्धारित रजिस्ट्री शुल्क की दर के मुकाबले करीब दो से तीन फीसदी कम है। इसके बाद है ब्याज दर में राहत। घर खरीदने के लिए अधिकतर लोग लोन लेते हैं। होम लोन लेने के बाद ग्राहक बैंक में जो रकम चुकाते हैं उसमें ब्याज दर और मूलधन शामिल होता है, जिसे इक्वल मंथली इंस्टॉलमेंट या ई एम आई कहा जाता है। हाउसिंग फाइनेंस संस्थान पुरुषों के मुकाबले महिलाओं को ब्याज दर में राहत देती है। कुछ हाउसिंग फाइनेंस कंपनियों ने महिलाओं के उद्देश्य और आय के अनुसार विशेष लोन स्कीम भी बनाई है। ज्यादातर लोन में शून्य दशमलव पाँच फीसदी से पाँच फीसदी तक की छूट मिलती है। इसके बाद है टैक्स में छूट। इसके अतिरिक्त महिला के नाम पर या ज्वाइंट ओनरशिप में लोन लेने से आय पर अतिरिक्त टैक्स लाभ भी मिलता है। इसमें खास बात यह है कि यदि पत्नी की आय का स्रोत अलग है तो किस्तें चुकाने पर टैक्स छूट पति पत्नी दोनों ले सकते हैं, यानी अतिरिक्त निवेश किए बिना दोगुना टैक्स का लाभ। काम की बात में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं हमारी दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो। ऐसी ही जानकारियों के लिए Himachal Abhi Abhi के साथ बने रहिए। धन्यवाद।
पिया तोरा कैसा अभिमान, पिया तोरा
बीती यादों से नाता सहेजना सीखा, हाथ थाम कर जिनके चलना सीखा, गिरने लगती जब तो उनसे संभलना सीखा,
पिया तोरा कैसा अभिमान,
उनकी डांट से खुद को तराशना सीखा।
पिया तोरा।
घर से दूर होकर भी दिल को हमेशा यह एहसास रहता है, उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है। भूषण ज्वेलर्स, अनमोल रिश्तों के लिए।